हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू रीना व्यास चैनल नचाने कितने सारी फेस की समस्याओं से हम रोज जूसते हैं कभी पफिनेस की प्रॉबलम होती है, कभी डार्क सरकल की होती है, कभी पिग्मेंटेशन, पिम्पल्स तो ये रेमेडीज में आपके लिए ओईली स्कीन वालों के लिए एक फेशल लेकर आई हों, जो आपकी स्कीन में अलग सा ग्लो लाएगा और जूरियों को भी खतम करेगा तो सबसे पहले हम बनाते हमारा फेस मसाज, फ्रेंड्स आपको किसी भी मसाज के पहले सबसे पहले अपने फेस को क्लीन करना है, क्लीन करने के बाद में आपको वाइटमिन E की कैपसूल सेना है, दो वाइटमिन E की कैपसूल सेना है, और उसमें आपको थोड़ा सा हनी मिला हनी आपकी स्कीन को हील करता है और इंस्सेंट ग्लो का काम करता है इसको मिक्स करके आपको 10 मिनिट का मसाज देना है मसाज के बाद में next step second step हमारा आता है hot steam hot steam आप आपको face wash नहीं करना है और उस मसाज के उपर ही आपको hot steam लेना है आप किसी पानी को गरम करके भी steam ले सकते है या steamer से ले सकते हैं या फिर towel को अच्छे से dip करके गरम पानी में और फिर face पे steam ले सकते हैं hot steam से skin के pores open हो जाते हैं excess oil पिघल के बहार आ जाता है और skin glow करती है, चमकदार बनती है और जूरियां भी खतम होती है अब हम जो भी massage करेंगे वो हमारी skin में penetrate होगा और अंदर से उसको heal करेगा हम सब जानते हैं कि अच्छा fruit खाने में फाइदे मंदे उतना skin में लगाने में भी फाइदा करता है तो आपके पास जो भी fruit अवेलेबल हो जो भी fruit आपके पास हो उसमें आप थोड़ा सा honey मिला के दस से पंदरा मिनिट तक उसी steam वाली skin पे अच्छी तरह से अप वर्ड़ में मसाज करें उसकी बाद next step हमारा आता है cold compression cold steam लेना है जो pores आपने open किये हैं उस pores को shrink करना बहुत ज़रूरी है friends pores कभी भी close नहीं होते हैं shrink होते हैं उसको shrink करना बहुत ज़रूरी है और blood circulation का flow अच्छी तरह से हमारी skin में हो उसके लिए हमें cold compression लेना है cold compression में आप किसी भी ice को कपड़े में बांद के और face पे लगा सकते हैं या आप ठंडे टॉवल से भी skin में cold compression ले सकते हैं और last step हमारा आता है face pack किसको बिल्कुल भी आपको नहीं भूलना है इसको आपको बराबर लगाना है तो इसके लिए आपको lemon की 2-3 बूंदे लेनी है और मुलतानी मिट्टी लेनी है और थोड़ा सा पानी mix करके उसको अच्छी तरह से upwards से face पे लगाना है और जब तक ये सूख नहीं जाता है तब तक आपको इसको skin में रखना है उसके बाद में आपको इसको निकाल देना है इस facial को आप week में दो बार कर सकते हैं वीडियो अच्छा लगा हो तो like, share, comment और subscribe जरूर करना और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत thank you मिलते हमारे next वीडियो में